हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का Doubtnut में। मैं विपिन सिंह, आपका भौतिक विज्ञान टीचर, एक बार फिर से आपके सामने। इस चैप्टर में हम बात करने वाले हैं वन शॉट रिवीजन की। इस चैप्टर को पूरा का पूरा हम एक ही लेक्चर में कंप्लीट करने वाले हैं, दोहराने वाले हैं, रिवीजन करने वाले हैं। आप देख सकते हैं रिवीजन लिखा हुआ है, तो रिवीजन के पर्पज़ से ही करेंगे। डिटेल में ये चैप्टर नहीं होगा। वन शॉट रिवीजन मतलब रिवीजन के पर्पज़ से हम इस पूरे चैप्टर को देखने वाले हैं। तो एक ही लेक्चर में हम पूरे चैप्टर को रिवाइज करेंगे। मतलब काफ़ी लंबा चौड़ा चैप्टर है, काफ़ी बड़ा चैप्टर होता है आपका, तो थोड़ा सा स्पीड तेज़ रहेगी और मैं कोशिश करूँगा कि आपको रिवीजन में रिवीजन का फ़ायदा पहुँचे, आपको समझ में आए चीज़ें। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ऐसे फटाफट से निकल जाएंगी, तो चीज़ों को समझाते हुए आगे बढ़ूंगा मैं। तो स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का, का, काफ़ी बड़ा है तो इसलिए थोड़ा जल्दी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चैप्टर जब स्टार्ट करते हैं तो प्रकाश का परावर्तन आता है। मैं आपको सबको सबको थोड़ा सिलेबस से अवगत करा दूं, क्योंकि आपका जो सिलेबस है उसमें प्रकाश का परावर्तन हट चुका है, कट चुका है सभी के सिलेबस से। प्रकाश का अपवर्तन जो है वो सिलेबस का पार्ट है बहुत जगह से, ठीक है। प्रकाश का परावर्तन हट चुका है, लेकिन फिर भी मैं परावर्तन थोड़ा सा बताऊंगा और दर्पण सूत्र बताऊंगा, आवर्धन बताऊंगा, फिर आगे बढ़ूंगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले प्रकाश का परावर्तन। प्रकाश का परावर्तन वैसे सिलेबस का पार्ट है नहीं, और इसको कक्षा दसवीं में भी क्योंकि पढ़ाया जाता है इसलिए कक्षा बारहवीं में इसका महत्व इतना रह नहीं जाता, क्योंकि कक्षा दसवीं में ऑलरेडी इस पर प्रश्न पूछे जा चुके होते हैं और ये टॉपिक कक्षा दसवीं का को ही बिलोंग करता है। प्रकाश का परावर्तन क्या है बेटा, कि जब कोई प्रकाश किरण किसी सतह से टकरा के लौट जाती है तो प्रकाश की इस घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। सिंपल सी बेसिक सी परिभाषा लिखी गई है। जैसे मैं यहाँ पर एक प्रकाश का परावर्तन दिखाने के लिए एक सतह बना लूँ। ये परावर्तक सतह बनाने का एक तरीका है। नीचे एक तरफ स्पाइक्स होती हैं, इसको कलई कहते हैं। तो ये परावर्तक सतह है, परावर्तक सतह है ये, ठीक है। इस परावर्तक सतह पर बच्चे प्रकाश आएगी किसी कोण पर, मान लेते हैं कि प्रकाश आई, प्रकाश किरण, प्रकाश को हम किरण के रूप में पढ़ते हैं, तो मैं मान लेता हूं कि प्रकाश किरण इस प्रकार से आई यहाँ पर और फिर कुछ कोण बनाते हुए निकल गई ऐसे, ठीक है, इस प्रकार से आई और ऐसे निकल गई। तो ये जो पॉइंट है जहाँ पर प्रकाश गिरती है, इस पॉइंट को ओ लिखते हैं हम, आपतन बिंदु बोलते हैं। और आपतन बिंदु पर एक लाइन खींची जाती है जो कि सतह के साथ लंब होती है, जिसको हम अभिलंब कहते हैं। अभिलंब है, और अभिलंब के साथ आपतित किरण एक कोण बनाती है जिसको कोण आई, और परावर्तित कोण एक कोण बनाती है जिसको कोण आर बोलते हैं। परावर्तन का नियम आप सभी जानते हैं। परावर्तन के नियम में पहला नियम ये है कि कोण आई जो है बराबर होगा कोण आर के, सदैव। ये सदैव सत्य है। परावर्तन जब भी होगा, किसी भी तरह की सतह हो, कोण आई और कोण आर आपस में बराबर होंगे, अर्थात आपतन कोण परावर्तन कोण के मान के बराबर होगा। ये आपतित किरण है, ये परावर्तित किरण है, ये अभिलंब है। अभिलंब को एन ओ बोल देते हैं, एन ओ अभिलंब है, यहाँ पर याद रखेंगे, ठीक है। अब जानते हैं बेसिक सी चीज़ें आप पढ़ चुके हैं। दूसरा परावर्तन का नियम होता है कि आपतित किरण, आपतित किरण अभिलंब तथा आपतन बिंदु तथा परावर्तित किरण, परावर्तित किरण सभी एक ही तल में, सभी एक ही तल में उपस्थित होते हैं या एक ही तल में होते हैं, एक ही तल में उपस्थित उपस्थित होते हैं। तो इस प्रकार से दूसरा नियम भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं इस प्रकार से, है ना। तो कोण आई बराबर कोण आर, आप ये जानते हैं सही बच्चे, हो गया प्रकाश का परावर्तन। प्रकाश के परावर्तन के बाद दर्पण सूत्र और आवर्धन की हम बात करते हैं। दर्पण सूत्र और आवर्धन, हालांकि कक्षा दसवीं में आपने पढ़ा है, फिर भी थोड़ा सा यहाँ पर आपको एक बार दिखा देना जरूरी है। दर्पण सूत्र बेटा, दर्पण सूत्र होता है एक बटा एफ बराबर एक बटा वी प्लस एक बटा यू के। ये दर्पण सूत्र है, दर्पण सूत्र है, जहां पर एफ फोकस दूरी है, वी है वस्तु की दूरी और यू क्या है, सॉरी we है प्रतिबिंब की दूरी, यू क्या है वस्तु की दूरी, वस्तु तक की दूरी, ठीक है। दर्पण के ध्रुव से सभी दूरियां दर्पण के ध्रुव से नापी जाती है। ये दर्पण सूत्र तीनों तरह के दर्पण के लिए सत्य है। पहला, चाहे वो समतल दर्पण हो, ठीक है, दूसरा चाहे वो अवतल दर्पण हो, और तीसरा चाहे वो उत्तल दर्पण हो, ठीक है। तो ये समतल दर्पण, अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण, तीनों के लिए सत्य है। ये फॉर्मूला तीनों के लिए सत्य होता है, दर्पण सूत्र तीनों के लिए सत्य होता है, ठीक है। दर, समतल दर्पण के लिए फोकस दूरी अगर आप देखेंगे एफ, अगर मैं बात करूं समतल के लिए, ठीक है, या उनके नीचे ही लिख देता हूं मैं फोकस दूरी इनकी, ठीक है। तो इसकी फोकस दूरी में अगर लिखूं, इसको यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर कि इसकी मैं फोकस दूरी लिखूँ तो एफ अगर मैं लिखूँ तो इसके लिए अनंत होता है फोकस दूरी, ठीक है। इसकी फोकस दूरी अगर लिखें तो फोकस दूरी अवतल की हरदम नेगेटिव आती है, ऋणात्मक होती है अवतल दर्पण की फोकस दूरी, और अवतल दर्प उत्तल दर्पण की फोकस दूरी आप देखेंगे हमेशा पॉजिटिव हुआ करती है बेटा, तो हमेशा पॉजिटिव हुआ करती है, ठीक है। तो ये तीनों को याद रखेंगे, तीनों के बेसिक चीज़ों को याद रखेंगे। दूसरा यहाँ पर है आवर्धन।
आवर्धन को m से निरूपित करते हैं और m बराबर होता है आई बाई ओ, समीकरण नंबर एक बोल सकते हैं, या आप लिख सकते हैं m बराबर होता है माइनस वी बटा यू के, समीकरण नंबर दो। तो आवर्धन के दो सूत्र हो जाते हैं, आई बाई ओ को ही आप एच बटा एच डैश बटा एच भी लिखते हैं, एक ही बात है, प्रतिबिंब का आकार बटे वस्तु का आकार, दोनों के अनुपात को ही आवर्धन कहा जाता है। ठीक है, तो इस तरह से आवर्धन और दर्पण सूत्र के बारे में आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब आगे चलते हैं, वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब को थोड़ा सा यहाँ पर आप समझने का प्रयास करेंगे। वास्तविक प्रतिबिंब क्या है? जो कि पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है, सदैव वस्तु के सापेक्ष उल्टा बनती है, ठीक है, वास्तविक प्रतिबिंब। और परावर्तित या अपवर्तित किरणें इससे होकर गुजरती है, अर्थात वास्तविक है, अर्थात सच में किरणें वहां पर काट रही हैं, जहां पर वहीं पर यह प्रतिबिंब बनता है। जहां पर सच में परावर्तित या अपवर्तित किरणें एक दूसरे से मिलती हैं या काटती हैं एक दूसरे को, वहां पर वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। और जहां पर काटती हुई प्रतीत होती है, गुजरती नहीं, नहीं गुजरती है बल्कि प्रतीत होती है, ऐसा आभास होता है, ऐसा लगता है कि यहाँ पर किरणें इकट्ठा हो रही है या यहाँ से आ रही हैं, वहाँ पर आभासी प्रतिबिंब बनता है। ये वस्तु के सापेक्ष सदैव सीधा बनता है, सदैव सीधा, और ये सदैव उल्टा बनता है वस्तु के सापेक्ष। इसको पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है और उसको पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। तो आप बेसिक सा अंतर याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके एग्जाम में पूछ लेता है, एक नंबर में, दो नंबर में। आगे चलते हैं, प्रकाश के अपवर्तन की बात करते हैं। प्रकाश के अपवर्तन की बच्चे बात करते हैं। प्रकाश का अपवर्तन क्या है? तो प्रकाश किरण जब विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो अभिलंब की ओर झुक जाती है, तथा जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है। इस घटना को ही प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। ठीक है, इस घटना को ही, इस घटना को ही प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। ठीक है, प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। ठीक है, अच्छा, प्रकाश का अपवर्तन तो ठीक है, प्रकाश के अपवर्तन कहते हैं। तो जैसे पहला बताया गया है कि अभिलंब से दूर हट रही है, अभिलंब के पास आ रही है, तो इसको दोनों को समझ लेते हैं। जैसे मैं दो यहाँ पर चित्र बना लेता हूँ, ठीक है, लेट्स से कि प्रकाश इस प्रकार से आई यहाँ पर, इस प्रकार से यहाँ पर आई, और प्रकाश को आप देख सकते हैं इस रास्ते जाना था, प्रकाश उस रास्ते नहीं बढ़ेगी, अपने रास्ते नहीं गई, बल्कि अभिलंब की ओर, देखो माध्यम में जाती है तो अभिलंब की ओर एक बार झुक रही है, तो अभिलंब की ओर मैं मान लेता हूँ कि झुक जा रही है। ठीक है, ये पहला डायग्राम है। और दूसरा डायग्राम मैं मान रहा हूँ कि प्रकाश इस प्रकार से सतह पर पड़ी और दूसरे माध्यम में जहाँ जाना था तो अभिलंब डालते हैं। अभिलंब की ओर झुकी नहीं बल्कि अभिलंब से दूर हटकी। तो ये दूसरा डायग्राम आप देख सकते हैं। इसका मतलब कि यहाँ पर ये माध्यम जो था ये विरल था। जब प्रकाश विरल से सघन में गई है तो आप देख सकते हैं कि अभिलंब की ओर झुक जा रही है। जब प्रकाश सघन से विरल में जा रही है तो आप देख सकते हैं अभिलंब से दूर हट जा रही है। ठीक है, इस प्रकार से आप देख सकते हैं प्रकाश का अपर अपवर्तन की ये घटना है। कोण आई, कोण आर और यहाँ पर भी कोण आई और कोण आर. ठीक है, प्रकाश के अपवर्तन की घटना को आप देख सकते हैं। एक बार प्रकाश अपने मार्ग से विचलित होकर अंदर की तरफ आ जाती है, झुक जाती है। जब विरल से सघन में जाती है तो, जब सघन से विरल में जाती है तो दूर हट जाती है। इसके लिए नियम दिया था, खास करके स्नेल का नियम इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। पहला नियम तो वही है कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण, ठीक है, और अभिलंब सभी एक तल में होते हैं। तो पहला नियम तो आपको सबको पता है कि आपतित किरण जो अभी लिखा था परावर्तन के लिए, वैसे ही आपतित किरण, अपवर्तित किरण या अभिलंब, अभिलंब, आपतित किरण, अभिलंब तथा अपवर्तित किरण, अपवर्तित किरण सभी एक ही तल में होते हैं, सभी एक ही तल में होते हैं। ठीक है, होते हैं, चलो ठीक है, थोड़ा सा मिट गया, ठीक है। दूसरा, दूसरे को हम स्नेल का नियम भी बोलते हैं बेटा, स्नेल का नियम भी बोलते हैं दूसरे नियम को। तो स्नेल ने इसको नियम दिया था, इस नियम को दिया था स्नेल का नियम। इन्होंने कहा कि जो आपतन कोण की ज्या है साइन आई बटे अपवर्तन कोण की ज्या, ये एक नियतांक होती है, माध्यम के नियतांक पर निर्भर करती है, जिसको अपवर्तनांक कहते हैं। तो ये अपवर्तनांक कहते हैं, हालाँकि इसको हम लिख लेते हैं पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे का अपवर्तनांक, तो वन म्यू टू ये अपवर्तनांक कहलाता है। वन म्यू टू का मतलब क्या है वो भी मैं आपको समझाऊँगा। हालाँकि सिर्फ म्यू वैसे लिखा जाता है, आप, आपने पढ़ा होगा कक्षा दसवीं तक म्यू सिर्फ लिखा जाता है, वन म्यू टू या टू म्यू टू म्यू वन नहीं लिखा जाता, बट आपको अब बताऊं तो यही सही है। अब यहाँ वन म्यू टू जो लिखा है, वन म्यू टू क्या है, पहले माध्यम के सापेक्ष, माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक है। ठीक है, इसी प्रकार इसी प्रकार जो वन म्यू टू लिखा है इसको हम लिख सकते हैं mu two divide by mu one के, ठीक है। तो mu two divide by mu one के, जिसका अपवर्तनांक होता है वो ऊपर, जिसके सापेक्ष लिखते हैं वो नीचे आता है, ठीक है। तथा अगर मुझे ये लिखना है, तथा अगर मुझे टू म्यू वन लिखना है तो टू म्यू वन लिखेंगे तो ये आ जाएगा mu two, sorry mu one divide by mu two के। टू म्यू वन लिखेंगे, टू म्यू वन, तो टू म्यू वन हो जाएगा दो के सापेक्ष वन का अपवर्तनांक। तो जो पहले से गिनती होती है उसके सापेक्ष और जो बाद में होती है उसका अपवर्तनांक लिखते हैं। तो दो के सापेक्ष वन का अपवर्तनांक और इसको लिखेंगे तो आएगा mu one divide by mu two. यहाँ से हमें पता चलता है, इसको अगर मैं समीकरण एक बोलूँ और इसको समीकरण नंबर दो बोलूँ तो दोनों से मैं लिख सकता हूँ कि वन म्यू टू बराबर होता है एक बटा टू म्यू वन के। दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती हैं, आप चाहें तो देख सकते हैं, समीकरण दोनों आपके सामने लिखी हुई हैं, ठीक है। एक दूसरे से अपोजिट है, म्यू वन ऊपर है, वहाँ पर म्यू टू नीचे है, यहाँ पर म्यू टू ऊपर है, म्यू वन नीचे है, वन म्यू टू और टू म्यू वन एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती हैं, ठीक है। तो एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे का अपवर्तनांक, दूसरे माध्यम के सापेक्ष पहले का अपवर्तनांक, इस प्रकार से लिखा जाता है, ठीक है। माध्यम का अपवर्तनांक कई जगह कई जगह म्यू को एन भी इस्तेमाल किया जाता है, एन से लिखा जाता है। तो आपके बुक में अगर एन लिखा है म्यू की जगह तो आप लिख सकते हैं म्यू की जगह एन का इस्तेमाल कर लेना, बस वही हो जाएगा वन एन टू और इसको लिखेंगे एक बटा टू एन वन, सिंपल सा, जैसे यहाँ पर लिखा है ये, ठीक है। ये और ये सेम है दोनों, ठीक है, दोनों सेम है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए एन लिखिए, म्यू लिखिए, आपकी मर्जी है जिससे आप निरूपित करना पसंद करें। अब आगे चलते हैं, थोड़ा सा अपवर्तनांक के बाद पूर्ण आंतरिक परावर्तन की बात करेंगे। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की कुछ शर्त है। पहली शर्त यह है कि प्रकाश जो है, प्रकाश की किरण जो है वो सघन माध्यम से विरल माध्यम में जानी चाहिए, सघन से विरल की ओर, सघन से विरल की ओर जानी चाहिए, ठीक है। दूसरा है कि सघन माध्यम में प्रकाश किरण का जो आपतन कोण है वो माध्यम के संगत क्रांतिक कोण से अधिक होना चाहिए। अब पहले तो हमें क्रांतिक कोण को ही समझना है कि भैया ये क्रांतिक कोण जो लिखा है, क्रांतिक कोण नाम की चीज़ है क्या। क्रांतिक कोण समझ लिया तो हमारा काम हो जाएगा आधा। तो सबसे पहले समझते हैं क्रांतिक कोण। क्रांतिक कोण, क्रांतिक कोण आपको क्या पढ़ाया गया है, क्योंकि यहाँ पर डिटेल लेक्चर नहीं है तो हम थोड़ा सा आगे तेज तेज चलेंगे। क्रांतिक कोण है, ठीक है, सघन माध्यम में, सघन माध्यम में में बना वह विशेष कोण, वह विशेष कोण जिसके लिए जिसके लिए अपवर्तन कोण, अपवर्तन कोण का मान 90 अंश हो जाए या हो जाता है, ठीक है, 90 अंश हो जाता है, हो जाता है या होता है, ऐसा भी आप लिख सकते हैं, क्रांतिक कोण कहलाता है। तो क्रांतिक कोण एक तरह का आपतन कोण है, लेकिन विशेष आपतन कोण, ठीक है। माध्यम कोण वह विशेष आपतन कोण, यहाँ पर नहीं लिखा ना मैंने, यहाँ पर आपतन कोण आएगा, विशेष आपतन कोण, ठीक है, वह विशेष आपतन कोण जिसके लिए अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाता है, क्रांतिक कोण कहलाता है। अर्थात समझिए इसको, मैं कह रहा हूं, मान लीजिए कि ये माध्यम यहाँ पर विरल है और ये सघन है, ठीक है, तो सघन से विरल की तरफ प्रकाश को जाना चाहिए। ले लेते हैं प्रकाश को, प्रकाश किरण को मैं मान लेता हूं कि प्रकाश की किरण ऐसे जा रही है, ठीक है। अब यहाँ पर अभिलंब डाल लेते हैं। अब ये कोण जो बन रहा है आई, ये ऐसा कोण है जिसके लिए अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो गया, मतलब प्रकाश की किरण इस पर चलने लगी, मतलब ये कोण अगर देखो तो आपको 90 डिग्री देखने को मिल रहा है। आई और आर कोण आपको देखो, आर कोण, आर जो है वो 90 डिग्री हो गया। आई, तो ये आई बल्कि आई नहीं आईसी कहलाएगी। क्रांतिक कोण को हम आईसी या थीटा सी से निरूपित करते हैं। तो आईसी है, ये क्रांतिक कोण है, इसी को हम क्रांतिक कोण कहेंगे। ऐसा विशेष आपतन कोण जिसके लिए अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो गया। तो यहाँ पर स्नेल का नियम लगाइए, स्नेल नियम, स्नेल नियम से, स्नेल नियम से लगाएंगे। अब आपको समझ में आ गया होगा पूर्णांतरिक परावर्तन है क्या। तो स्नेल नियम से आपको समझ में आ गया यहाँ पर कि sine I C divide by sine R बराबर हो जाएगा, क्या होता है बेटा, माध्यम का अपवर्तनांक, इसका, इसका अपवर्तनांक मान लेते हैं, आ, ये विरल माध्यम है, इसके लिए मैं माध्यम का अपवर्तनांक मान लेता हूँ कि म्यू टू जो है वो वन है और म्यू वन जो है पहला माध्यम ये है, तो इसका म्यू मान लेता हूँ, कोई भी अपवर्तनांक हो म्यू, ठीक है। इसको वायु मान लेता हूँ कि वायु है या कोई भी अपवर्तनांक मान लेते हैं, कांच है या पानी है या कुछ भी इस तरह का सघन माध्यम है वायु के सापेक्ष, क्योंकि वायु सबसे विरल होता है तो विरल के सापेक्ष सबसे विरल माध्यम ले लिया, उसके सापेक्ष ले लेते हैं। तो यहाँ पर हम लिखते हैं वन म्यू टू वन म्यू टू का मतलब होता है म्यू टू बटा म्यू वन। दोनों का मान रख लेते हैं, sine I C, sine I C divide by sine R, R की वैल्यू कितनी है 90 डिग्री, तो ये हो जाएगा साइन 90 डिग्री और बराबर हो जाएगा बेटा म्यू टू बटे म्यू वन। म्यू टू की वैल्यू क्या मानी हमने वन और डिवाइड बाई म्यू वन की वैल्यू हमने मानी है म्यू। तो हमारे पास अगले पेज पे ये आ जाएगा, अगले पेज पे आ जाएगा sine I C divide by sine 90 degree की वैल्यू होती है वन, बराबर हो जाएगा एक बटा म्यू के। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आ गया है साइन आई सी बराबर आ गया है एक बटा म्यू का। तो आप यहाँ पर क्रांतिक कोण निकालेंगे तो आई सी बराबर आ जाएगा साइन इनवर्स एक बटा म्यू के, या यहाँ से आप, ठीक है, या इसको तो आप ब्रैकेट कर सकते हैं इतना डिग्री, या आप लिख सकते हैं कि म्यू बराबर एक बटा साइन आई सी के। तो आप ये भी लिख सकते हैं, आप ये भी लिख सकते हैं और आप ये भी लिख सकते हैं। ये तीनों सूत्र क्रांतिक कोण के सूत्र हैं, ठीक है। तो क्रांतिक कोण से मान जब अधिक हो जाएगा तो क्या होगा, जैसे क्रांतिक कोण पे देखा आपने कि क्रांतिक कोण पर था तो ये इसी लाइन पे चलने लगी। अब क्रांतिक कोण से अगर मान मैं थोड़ा सा बढ़ा दूं, थोड़ा सा ज़्यादा कर दूं, तो क्या होगा, प्रकाश इसी माध्यम में लौट आएगी। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए आप देखेंगे जब आपतन कोण का मान, आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से ज़्यादा हो जाता है तो प्रकाश उसी माध्यम में वापस लौट आती है और परावर्तन के नियम का पालन होना स्टार्ट हो जाता है। ये कोण आई, ये कोण आर, ये है सघन माध्यम और ये है विरल माध्यम, ठीक है, सिंपल सी बात है। और सिंपल सा है कि आप देख सकते हैं कि ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो रहा है यहाँ पर। यहाँ पर एक चीज़ लिखना बताना जरूरी है कि आई जो है वो ग्रेटर देन है आई सी से, ठीक है। मतलब यहाँ पर आई जो आपतन कोण है वो क्रांतिक कोण से बड़ा है, तभी जाके होगा ये। क्रांतिक कोण से मान ज़्यादा होगा तभी ये लौटेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कोण आई बराबर हो जाएगा कोण आर परावर्तन के नियम से। परावर्तन का नियम पालन हो रहा है, ठीक है, परावर्तन के नियम से, परावर्तन के नियम के अनुसार आप देख सकते हैं इस प्रकार से कोण आई और कोण आर आपस में बराबर हो जाएंगे। अब आगे चलते हैं बच्चे, गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन। गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन के लिए ये एक उत्तल सतह के लिए है, अवतल सतह के लिए भी इसी प्रकार की चीज़ होती है, आप जानते हैं। यहाँ पर जैसे आई थीटा, थीटा वन और थीटा टू लिखा है, मैं थोड़ा सा यहाँ पर मैं चेंज किया करता हूँ, तो मैं चेंज ही कर देता हूँ इस चित्र को थोड़ा सा।
थीटा वन और थीटा टू नहीं लिखा करता मैं, मैं यहाँ पर आई और आर इस्तेमाल करता हूँ, कोण आई और कोण आर आपतन कोण और परावर्तन कोण के लिए या अपवर्तन कोण के लिए। तो वही यहाँ पर कोण आई रहेगा और यहाँ पर कोण आर रहेगा, सिंपल सी बात है। बाकी सारी चीज़ें सेम लिखी हैं। म्यू टू की वैल्यू हम वन मानते हैं और म्यू, म्यू वन की वैल्यू वन मानते हैं और म्यू टू की वैल्यू हम म्यू मान लेते हैं। जब ऐसा करते हैं तो हमारा फार्मूला बनके तैयार होता है और फार्मूला आता है गोली पृष्ठ के लिए mu divide by V minus one divide by U बराबर आता है mu minus one into one by R के। आर क्या है? त्रिज्या है वक्र पृष्ठ के। ये फॉर्मूला बनता है, लेकिन इस फॉर्मूले से पहले जो मेन फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले को कई बार mu two by V minus mu one by U बराबर mu two minus mu one into one by R लिखा जाता है। और ये दोनों फॉर्मूले सेम हैं, ये दोनों फॉर्मूले सेम हैं। अब देखिए यहाँ पर म्यू टू की वैल्यू अब म्यू रख दीजिए, म्यू टू की वैल्यू म्यू रख दीजिए तो ये आएगा म्यू, और म्यू वन की वैल्यू वन रख देंगे तो ये वाला फॉर्मूला बन जाएगा। तो ये फॉर्मूला यहाँ से आपको इस फॉर्मूले तक जाना है अगर, तो सिंपल सी बात करनी है कि म्यू टू बराबर म्यू रख दीजिए और म्यू वन बराबर वन रख दीजिए, आपको ये वाला फॉर्मूला मिल जाएगा। दोनों फॉर्मूले सेम हैं। मेन फार्मूला ये है, इस फॉर्मूले से ये फार्मूला बनता है जो आपके ट्वेल्थ में है। तो ये फार्मूला काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इसका इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है। इसका डेरिवेशन सभी बच्चे एग्जाम से पहले ज़रूर देख लेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये डेरिवेशन और एग्ज़ाम में बार बार पूछा भी गया है, तो इस वजह से मैं कहूँगा कि आप ज़रूर इसको ध्यान देंगे। नेक्स्ट चलते हैं, लेंस की बात करते हैं। लेंस कई तरह के हैं। उभयोत्तल लेंस, उभयोत्तल लेंस वो लेंस है जिसको आप सिर्फ उत्तल लेंस बोलते हैं। उभयोत्तल लेंस, सॉरी समोत्तल लेंस जब हम बोलते हैं तो यहाँ पर देखिए लेंस के दो सतह होती हैं, पहली सतह और दूसरी सतह। यहाँ पर दोनों सतह की त्रिज्या अलग अलग है, मतलब आर वन बराबर नहीं है are to के। यहाँ पर आप देखेंगे कि आर वन बराबर are to और दोनों बराबर आर के हैं। ये समोत्तल लेंस है जिसको आप सिर्फ और सिर्फ उत्तल लेंस बोलते थे अभी तक, ठीक है, उत्तल लेंस। तो ये सिंपल सी उत्तल लेंस है जिसको आप अभी तक पढ़ते आए थे कक्षा दसवीं तक। ये भी उत्तल लेंस है, लेकिन उत्तल लेंस की दोनों तरफ सतह की त्रिज्याएं अलग अलग है। ये आपको थोड़ा सा सेम दिख रहा होगा, इसको ऐसा मानिए कि एक मोटा है और एक पतला है ऐसे, तो एक सीधा है और एक थोड़ा सा उठ के आया हुआ है, ऐसा मान लीजिए कि दोनों की त्रिज्या अलग अलग है, एक आर वन है एक की are to है, मतलब दोनों की त्रिज्या बराबर नहीं है, बस इतना है। ये समतल उत्तल है। आर वन की वैल्यू यहाँ पर देखिए, आर वन की वैल्यू क्या है यहाँ पर देखिए, तो आर वन बराबर अनंत है और are to की वैल्यू देखिए वो आर माना गया है। यहाँ पर देखिए आर वन और are to फिर से बराबर नहीं है आपस में, आर वन और are to बराबर नहीं है, एक उत्तल सतह है एक अवतल सतह है, ये उत्तल सतह है वो अवतल सतह है। तो अवतल उत्तल लेंस अवतलोत्तल, अवतल और उत्तल लेंस से मिलके बना है तो अवतलोत्तल लेंस है। ये जैसे अभी तक उत्तल के लिए था वैसा ही आर वन और are to बराबर नहीं है।
आपस में है अवतल लेंस, लेकिन आर वन आर टू बराबर नहीं है। यहाँ पर आर वन आर टू दोनों बराबर हैं, आर वन बराबर है आर टू बराबर आर के। यहाँ पर आप देखेंगे तो आर टू अनंत है और आर वन जो है आर मान लेते हैं, आर वन को तो आर मान सकते हैं, ठीक है। समतल अवतल लेंस है, अवतलो अवतलो उत्तल है, पहले अवतल है फिर उत्तल है, तो अवतलो उत्तल। फिर से आप देखेंगे कि आर वन बराबर नहीं है, आर टू की दोनों त्रिज्याएं अलग अलग है। तो बेसिक सी चीज़ें हैं यहाँ पर, कई तरह के लेंस आपको पढ़ने पड़ते हैं कक्षा बारहवीं की जब हम बात करते हैं तो आपको इतने ज़्यादा लेंस की ज़रूरत है नहीं पढ़ने की। अब इसके लिए एक सूत्र आता है, लेंस निर्माता का सूत्र। लेंस निर्माता के सूत्र की तरफ या लेंस मेकर के फॉर्मूले की तरफ हम बढ़ेंगे। लेंस मेकर का फॉर्मूला क्या है, लेंस निर्माता का फॉर्मूला क्या है? तो ये लेंस निर्माता का फॉर्मूला निकल के आता है जो अभी अभी फॉर्मूला बताया था उसी से। अब लेंस निर्माता का फॉर्मूले के लिए डायग्राम मैं बना देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। मैं डायग्राम तो बना देता हूँ, कम से कम डायग्राम हो आपके पास। ये ऑब्जेक्ट मैं मान लेता हूँ यहाँ है, यहाँ से प्रकाश की किरण चलेगी। मैं मान लेता हूँ ये पहली सतह पे गई प्रकाश की किरण, पहली सतह ने प्रतिबिंब बनाने की कोशिश की यहाँ पर, यहाँ पर ये I one प्रतिबिंब जिसको हम बोल देते हैं, लेकिन यहाँ पर प्रतिबिंब बन नहीं पाएगा। और वस्तु का प्रतिबिंब जो है पहली सतह ने जो बनाया था उसको वस्तु समझ के दूसरी सतह फिर से इसका प्रकाश का अपवर्तन करेगी और कहीं दूसरी जगह पर प्रतिबिंब बनाएगी, तो फाइनल प्रतिबिंब कहीं यहाँ पर बन रही है। ये अंतिम प्रतिबिंब है, ये प्रथम सतह द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब, ये अंतिम प्रतिबिंब है। अब इसकी यहाँ से यहाँ तक की दूरी हम मान लेते हैं v है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी हम मान लेते हैं ये v डैश है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी हम मान लेते हैं भैया ये वाली दूरी जो है वो u है, ठीक है। U है तो इधर की दूरी होगी तो माइनस होगा u, ऋणात्मक की तरफ दूरी आ जाएगी, ठीक है। बेसिक सी चीज़ें हो गई हैं, बाकी अब कुछ बचा नहीं इसमें, ठीक है। और अपवर्तनांक मान लेते हैं ये म्यू वन है, इसका अपवर्तनांक वन मान लेते हैं। लेंस जो है, लेंस को हम मान लेते हैं कि लेंस का अपवर्तनांक म्यू टू है और इसको म्यू मान लेते हैं, तो ये हो गया। बाकी आप देख सकते हैं बेसिक सी चीज़ थी जो हमने बना दी है। और ये आई जो है, आई के बारे में अगर मैं बताऊं तो आप देख सकते हैं आई जो है प्रथम सत अंतिम प्रतिबिंब है, अंतिम प्रतिबिंब है। और आई वन जो है प्रथम सतह द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब है, प्रथम सतह द्वारा बना प्रतिबिंब।
ठीक है, तो इस प्रकार से दोनों चीज़ें मैंने लिख दी हैं। अब जब इसका सूत्र देखते हैं तो सूत्र निकल के आता है बेटा one by V minus one by U बराबर आता है mu minus one multiply by one by R one minus one by R two के, ये सूत्र निकल के आता है। या इसको आप लिखते हैं वन बाई एफ बराबर mu minus one multiply by one by R one minus one by R two के और ब्रैकेट क्लोज। इन दोनों समीकरण की अगर तुलना करें तो इन दोनों से, ये दोनों लेंस मेकर फॉर्मूले हैं, लेंस मेकर फार्मूला। इन दोनों की अगर तुलना करें तो फाइनली आप देखेंगे वन बाई एफ बराबर आपको निकल के आएगा one by V minus one by U. इसको बोलते हैं लेंस सूत्र। सिंपल सा ये क्या है, ये लेंस सूत्र है, ये है लेंस सूत्र, ठीक है। ये दोनों क्या है, लेंस निर्माता सूत्र है, लेंस निर्माता, निर्माता या मेकर सूत्र है, ठीक है। तो लेंस निर्माता सूत्र और लेंस सूत्र दोनों आपके सामने लिखे हुए हैं। वो एक, एक फोकस दूरी के रूप में है, एक वस्तु की और प्रतिबिंब की स्थिति के हिसाब से है, दूरी के हिसाब से लिखी गई है। दोनों चीज़ें आप देख सकते हैं आपके सामने है। आगे चलते हैं थोड़ा सा लेंस निर्माता सूत्र के बाद हम बात करते हैं लेंस की क्षमता की। तो लेंस की क्षमता को पावर कहते हैं, पावर को कैपिटल पी से दर्शाया जाता है। <coughs> पावर होती क्या है बेटा? पावर है लेंस के या लेंस की फोकस दूरी के व्युत्क्रम को, व्युत्क्रम को लेंस की क्षमता कहते हैं, लेंस की क्षमता कहते हैं, ठीक है। तो जो फोकस दूरी है उसके व्युत्क्रम को लेंस की क्षमता कहते हैं। अर्थात, अर्थात पावर बराबर हो जाता है <coughs> एक बटा एफ, अगर एफ मीटर में है, फोकस को हमने, फोकस दूरी को हमने मीटर में लिया है तो, और मात्रक होगा इसका डायोप्टर, डायोप्टर इसको कैपिटल डी से निरूपित करते हैं। या आप इसको लिख सकते हैं P बराबर हंड्रेड डिवाइड बाई एफ, अगर एफ जो है सेंटीमीटर में है, ठीक है, इसका मात्रक भी डायोप्टर ही रहेगा, बस मात्रक चेंज किया है थोड़ा सा आ, मतलब यूनिट चेंज किया है, सेंटीमीटर मीटर में कन्वर्ट किया है, इस वजह से आपको देखने को मिल रहा है। अच्छा, लेंस की क्षमता हो गई, लेंस की क्षमता का फॉर्मूला हमने देख लिया, पावर वन बाई एफ हुआ करता है। अब अगर दो लेंस पास पास में है, लेंसों का संयोजन अगर मैं देखूं, लेंसों का संयोजन अगर मैं देखूं यहाँ पर, ठीक है, दो लेंसों का संयोजन अगर मैं देख रहा हूँ और इसकी रिजल्टेंट पावर निकालने के प्रयास करूँ, तो मैं अगर कहूँ कि दो लेंस हैं, चलिए ये मान लेता हूँ कि दो लेंस हैं, दोनों लेंसों के लिए कुछ ना कुछ चीज़ें हमें पता है। जैसे इसकी पावर मान लेते हैं P1 है, इसकी पावर मान लेता हूँ P2 है, इसकी फोकस में मान लेता हूँ F1 है, इसकी फोकस में मान लेता हूँ F2 है। तो जो परिणामी पावर होगी, ठीक है, परिणामी फोकस दूरी पहले निकालें, फोकस दूरी, परिणामी फोकस दूरी जो निकल के आएगी बेटा वो होगी एक बटा एफ बराबर एक बटा एफ वन और प्लस होगी एक बटा एफ टू। याद रखेंगे लेंसों के बीच में कोई गैप नहीं है, तब इस तरह की बातें हैं, ठीक है। और दूसरा परिणामी क्षमता, परिणामी जो क्षमता निकल के आएगी वो आएगी P बराबर P1 one plus P two के, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं लेंस की क्षमता और लेंस की पावर दोनों हमने निकाल ली है। अब अगर मैं कहूँ कि इनके बीच में थोड़ा सा गैप हो, थोड़ा सा दोनों के बीच में अंतर हो तो क्या होगा। जैसे मैं कहूँ कि दोनों लेंस थोड़ी सी दूरी पर रखे हों, मैं कह रहा हूँ दोनों लेंस थोड़ी सी दूरी पर रखे हों, मतलब दोनों के बीच में दूरी डी हो। परफेक्ट चित्र नहीं बन रहा है बेटा, थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे। जैसे मैं कहूँ कि ये P1 है, ये P2 है, ये इसकी फोकस दूरी F1 है, इसकी फोकस दूरी F2 है, दोनों के बीच में गैप है, इस बार डी, डी दूरी का गैप है। तो परिणामी फोकस जो निकलेगा, परिणामी फोकस अब सामने ही लिख रहा हूँ, आप समझ जाइएगा। वन बाई एफ लिखूंगा तो ये आ जाएगा one by F one plus one by F two minus D divide by आएगा एफ वन एफ टू के, ठीक है। ये परिणामी फोकस निकल के आ जाएगा इस प्रकार से, ठीक है। और दूसरा पावर निकालेंगे तो P बराबर आएगा P one plus P two minus D P one P two के, ठीक है, तो इस तरह से परिणामी पावर हम लिखते हैं। तो दोनों चीज़ें मैंने लिख दी हैं, जब लेंसों के बीच में कोई जगह ना हो और जब लेंसों के बीच में थोड़ी सी जगह खाली हो, ठीक है, दोनों के दोनों के बीच में थोड़ी गैप हो, तब किस प्रकार से हम पावर लिखते हैं। तो दोनों पावर हमने, पावर और फोकस दोनों चीज़ों को हमने यहाँ पर लिख लिया है, लेंसों का संयोजन हमने देख लिया देख लिया है इस प्रकार से। आगे चलते हैं थोड़ा सा, लेंस के बाद आता है प्रिज्म। प्रिज्म से प्रकाश का अपवर्तन। प्रिज्म आप देखते हैं न्यूनतम विचलन की स्थिति में हमें प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक निकालना होता है। तो हमें दो चीज़ें यहाँ पर निकालनी होती है। पहली चीज़ डेल्टा निकालना होता है, दूसरी चीज़ म्यू निकालना होता है। म्यू निकालना होता है न्यूनतम विचलन की स्थिति में प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक। इस प्रिज्म का पदार्थ हम मान लेते हैं भैया प्रिज्म जो है वो म्यू अपवर्तनांक का है, तो ये म्यू कितना होगा यही हमें कैलकुलेट करना होता है, ठीक है, इस म्यू को ही निकालना होता है। ये चित्र बना है आपके सामने देख सकते हैं, ठीक है। पहले सतह पर जो कोण बन रहा है आपतन कोण I one है, फिर निर्गत कोण को आई टू यहाँ पर लिखा गया है, हम आई टू को ई लिखा करते हैं और I one को आई सिर्फ बोला करते हैं। तो आप चित्र में चित्र में थोड़ा सा परिवर्तन यहाँ पर देख सकते हैं, बाकी चित्र में कोई परिवर्तन नहीं है। यह प्रिज्म कोण है। तो इन सभी चीज़ों को आपको भी चित्र में इस प्रकार से आपको दिख ले, लिख लेना है कि पी क्यू जो है आपतित किरण है, क्यू आर अपवर्तित किरण है, ठीक है। इसके बाद आर एस निर्गत किरण है, ए क्या है प्रिज्म कोण है, ऊपर देख सकते हैं। I one जो कि आई मैंने लिखा ये क्या है, फलक ए बी पर आपतन कोण, ए बी फलक, ये ए बी फलक पर, ए बी सतह पर आपतन कोण है। और आई टू जो कि ई है वो क्या है, निर्गत कोण है, ठीक है। और आर वन और are to क्या है, फलक ए बी पर अपवर्तन कोण, फलक ए सी पर आपतन कोण है। इस प्रकार से चीज़ें आपको लिख लेनी है, ठीक है। अब इसमें न्यूनतम विचलन जो निकालते हैं, कुल विचलन अगर आप निकालेंगे तो कुल विचलन कुछ फॉर्मूले आपको, कुछ स्टेप्स मिलते हैं जो वो मैं बता देता हूँ। जो पहला फार्मूला मिलता है वो मिलता है कि डेल्टा जो होगा टोटल वो delta one plus delta two के बराबर होगा। फिर जब आप सॉल्व करते हैं आगे तो डेल्टा बराबर आपका आता है आई प्लस ई और माइनस आता है बेटा R one plus R two के, ठीक है। ये फॉर्मूला आपको मिलता है। फिर जब आप हल करते हैं तो आपको एक फार्मूला मिलता है कि R one plus R two बराबर ए है, ठीक है। तो इस जगह पर ए के ए, ए आ जाता है तो आपको लिख ये फॉर्मूला बन जाता है डेल बराबर आई प्लस ई माइनस ए के। ये विचलन कोण का फॉर्मूला बनके तैयार हो जाता है, निर्गत कोण, आपतन कोण और प्रिज्म कोण के रूप में। यहाँ पर यह फॉर्मूला काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये दोनों फॉर्मूले काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। फिर हम शर्त लिखते हैं, शर्त यहाँ चलो लिख देता हूँ मैं। न्यूनतम विच, ये विचलन कोण निकल के आ गया है, प्रिज्म का विचलन कोण निकल के आ गया है, प्रिज्म से प्रकाश का जो विचलन हुआ है वो निकल के आ गया है। अब हम बात करते हैं न्यूनतम विचलन की स्थिति में। न्यूनतम विचलन, न्यूनतम विचलन की स्थिति में, न्यूनतम विचलन की स्थिति में जब हम बात करते हैं बच्चे, तो पहली चीज़ कि आई जो है वो बराबर हो जाता है ई के, ठीक है, और दूसरी चीज़ आर वन बराबर हो जाता है are to के, इसको बराबर हम आर मान लेते हैं, माना, ठीक है। तो ये जो दोनों समीकरण है, यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, ये समीकरण चेंज होके हो जाती है हमारी R one plus R two, दोनों बराबर हैं आर के, तो टू आर बराबर ए, तो यहाँ से आर बराबर निकल के आता है ए डिवाइड बाई टू के, ठीक है, ये सूत्र बन जाता है। और यहाँ से आप निकालेंगे तो आई और ई बराबर है, तो ये टू आई माइनस ए और डेल्टा, डेल्टा जो है डेल्टा एम हो जाएगा, न्यूनतम विचलन, न्यूनतम विचलन मतलब डेल्टा एम मिनिमम, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपका बन जाता है। फिर यहाँ से आप आई बराबर निकालते हैं तो आता है A plus delta M divide by two के। तो आई और आर दोनों का मान आपको यहाँ से मिल गया। जैसे ही दोनों मान मिल गया है, अब आपको याद रखिए निकालना क्या है, म्यू निकालना है। म्यू मतलब पदार्थ का अपवर्तनांक, इस प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक। तो इसके लिए आप लिखते हैं स्नेल के नियम से, ठीक है, स्नेल के नियम से या नियमानुसार म्यू बराबर क्या होता है बेटा, sine I divide by sine R के। तो सिंपल सी चीज़ है, म्यू बराबर जब आप करेंगे साइन आई, तो आई की जगह पे आपको क्या दिख रहा है, A plus delta M divide by two, और डिवाइड में आ जाएगा sine A divide by two के। और ये प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक का फॉर्मूला है जो कि आपको डेरिवेशन करना था। तो दो चीज़ें हैं डेरिवेशन में, अगर आपको सिर्फ न्यूनतम विचलन पूछा जाए तो न्यूनतम विचलन के लिए आप यहाँ रुक जाएंगे, ठीक है, वहाँ तक नहीं जाएंगे। अगर सिर्फ विचलन पूछा जाए तो यहाँ रुक जाएंगे, वहाँ नहीं जाएंगे, आगे नहीं बढ़ेंगे, ठीक है। न्यूनतम विचलन की स्थिति पूछी जाए और फिर अपवर्तनांक पूछा जाएगा तो अपवर्तनांक इस प्रकार से निकालना है, और इस तरह से आपका ये इति सिद्धम वाला काम हो गया यहाँ तक, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है ये, काफ़ी अच्छा डेरिवेशन है, इस डेरिवेशन को याद रखेंगे सही बच्चे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अगला टॉपिक है कोणीय वर्ण विक्षेपण। अगला टॉपिक है बेटा कोणीय वर्ण विक्षेपण। कोणीय वर्ण विक्षेपण में हम देखते हैं कि हम कक्षा दसवीं में भी ये पढ़ रखे हैं, उससे पहले भी पढ़ रखे हैं कि अगर कोई प्रिज्म है, प्रिज्म है अगर, तो प्रिज्म के अगर एक फलक पर प्रकाश डाली जाए, प्रिज्म कोण कुछ होगा ये, ठीक है, ए बी सी बोल लीजिए आप, ए बी सी कोई प्रिज्म है यहाँ पर, ठीक है। अब इस पर कोई प्रकाश किरण मैं मान लेता हूँ कि प्रकाश की किरण इस प्रकार से डाली गई। अब प्रकाश किरण देखिए तो इस डायर-, इस डायरेक्शन में ऐसे डाली गई है, ऐसे जा रही थी।
लेकिन इस रास्ते पे नहीं जा पाएगी वो, है ना। पहले रास्ते पे ये श्वेत प्रकाश किरण है, श्वेत प्रकाश पुंज किरण, पुंज जो भी आप बोल रहे हैं, श्वेत प्रकाश है। श्वेत प्रकाश जब पड़ेगी तो ऐसे सात कलर, कलर में विभक्त होगी, लेकिन सातों कलर में नहीं दिखा रहा यहाँ पर, ठीक है। कुछ कलर यहाँ पर दिखा रहा हूँ मैं जो जरूरी है, ठीक है। तो एक तो लाल कलर में दिखा देता हूँ, वैसे आपको दिख नहीं रहा होगा, थोड़ा सा कम दिख रहा होगा, बट आप थोड़ा सा कोशिश करेंगे। रेड को हम आर लिखेंगे कैपिटल, ठीक है। ये रेड कलर है, ठीक है, अपने रास्ते से भटक के इस तरह से। लाल और बीच में एक कलर आएगा येलो, बीच का रंग मैं बता रहा हूँ, वैसे तो बीच में नारंगी भी है लेकिन उससे मतलब नहीं है। पीला, पीला को हम वाई येलो से दिखाते हैं, और सबसे नीचे जो कलर होता है उसको हम बैगनी बोलते हैं। तो बैगनी कलर दिखेगा नहीं यहाँ पर, इसलिए मैं थोड़ा सा नीला कलर टाइप का यूज़ कर रहा हूँ। तो ये बैगनी है, बैगनी को वायलेट बोलते हैं। तो आप तीन कलर देखिए, यहाँ पर तीन कलर में जो पीला कलर है वो माध्य कलर बोला जाता है। ये कलर जो है बेटा माध्य कलर है, ये कलर जो है इसको हम माध्य कलर बोलते हैं, माध्य रंग। माध्य रंग इसलिए क्योंकि इसकी जो तरंग दैर्ध्य होती है और इसकी जो तरंग दैर्ध्य होती है, उन दोनों का जो एवरेज होता है वो पीले रंग की तरंग दैर्ध्य आती है, ठीक है। माध्य कलर आप बैजा नहीं पिनाला करके या विबग्योर करके बीच में मत देखिएगा कि ये बीच में पड़ रहा है। अब सिंपल सी बात है, इसको माध्य रंग या हम बोल सकते हैं कि मीन जो कलर बोल रहे हैं वो इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इसकी वेवलेंथ बाकी की दोनों वेवलेंथ का योग का हाफ के बराबर होता है, ठीक है, माध्य के बराबर होता है। ये याद रखेंगे आप, ठीक है। सही है यहाँ तक, सही है ना? हम्म। <coughs> चलिए, तो कुछ फॉर्मूले हैं, जैसे इस पदार्थ का अपवर्तनांक मैं कह रहा हूँ म्यू है, प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक मैं म्यू मान लेता हूँ। अब यहाँ पर कोणीय वर्ण विक्षेपण लिखा है, कोण के रूप में यहाँ पर प्रकाश फैला हुआ है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कोण में ही प्रकाश फैला हुआ है। जैसे लाल रंग का प्रकाश जो फैला हुआ है वो यहाँ से यहाँ तक फैला हुआ है। इसको हम डेल्टा, चलिए थोड़ा सा इसको मैं मिटा के इधर लिखता हूँ साफ साफ, ठीक है, मैं इसको ऐसा लिख देता हूँ। सबसे ज़्यादा विचलन आप देखेंगे बैंगनी रंग का है, जिसको हम डेल्टा वी बोलेंगे। उसके बाद बैंगनी रंग के बाद पीले रंग का है, जिसको हम डेल्टा वाई बोलेंगे। और सबसे कम विचलन आप देखेंगे लाल रंग का है, जिसको हम डेल्टा आर बोलेंगे। तो डेल्टा वी सबसे ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा दूर, सबसे ज़्यादा विचलन के अपने मेन रास्ते से सबसे ज़्यादा कौन भटकी है, सबसे ज़्यादा भटकने वाली कलर कौन सी है, बैंगनी। उसके बाद जो कम भटका है वो पीला है, उसके बाद सबसे कम भटकने वाला लाल है। इसका रीज़न है, इसका तरंग दैर्ध्य होता है, इसका तरंग दैर्ध्य हम मानते हैं लैम्डा आर, इसका तरंग दैर्ध्य हम मानते हैं, इसका तरंग दैर्ध्य हम मानते हैं लैम्डा येलो, और इसका तरंग दैर्ध्य हम मानते हैं वो होता है लैम्डा वायलेट। तीनों के तरंग दैर्ध्य में तीनों का ये है और तीनों के लिए अलग अलग रंगों के लिए अलग अलग अपवर्तनांक काम करेगा। जो इसका रीज़न है वो है अपवर्तनांक। तो यहाँ पर कुछ सूत्र मैं लिख रहा हूँ, ध्यान से देखेंगे। पहला सूत्र, जो लैम्डा वाई है ये बराबर होता है lambda R plus lambda V divide by two के। दूसरा, जो डेल्टा वाई है माध्य रंग का विचलन बराबर होता है delta V plus delta R divide by two के। तीसरा, तीनों रंगों के लिए जो अपवर्तनांक काम कर रहा है अर्थात म्यू वाई जो है वो बराबर है mu R plus mu V divide by two के। तो माध्य रंग के लिए तीनों चीज़ों के लिए देखिए माध्य है, विचलन का भी माध्य रंग होगा, माध्य विचलन होगा, तरंग दैर्ध्य के रूप में भी माध्य रंग है येलो, और अपवर्तनांक के रूप में भी माध्य रंग है येलो। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा जिसके लिए म्यू का नाम मान होगा उसके लिए उसके लिए आप देखें विचलन सबसे ज़्यादा होगा, और जिसके लिए आ, सब कम होगा उसके लिए आप देख सकते हैं विचलन कम आएगा। अब इसके लिए एक फॉर्मूला है, यहाँ पर कोणीय वर्ण विक्षेपण की बात है, कोण में कितना फैले हैं, मतलब रंग से रंग तक कितना फैले हैं। तो अगर मुझे ये कोण निकालना है, अगर मुझे ये कोण ज्ञात करना है बेटा, ये वाला कोण, कि ये कोण कितना है, ये कोण निकालना है, तो ये कोण हम कैसे निकालेंगे, ये कोण हम कैसे निकालेंगे। तो ये कोण देखिए, टोटल कोण यहाँ से यहाँ तक का कोण कितना है डेल्टा वी, और ये छोटा सा कोण कितना है डेल्टा आर। डेल्टा वी पूरा कोण है और डेल्टा आर छोटा कोण है, अगर मैं निकाल दूं तो ये कोण बचेगा, अर्थात कोणीय वर्ण विक्षेपण जो थीटा है इसको देखो तो ये बराबर हो जाएगा delta V minus delta R के, कोणीय वर्ण विक्षेपण। अब एक फॉर्मूला याद रखिएगा, एक फॉर्मूला और है जो इंपॉर्टेंट है, और वो फॉर्मूला है याद रखना कि डेल्टा बराबर होता है mu minus one into A के। क्या होता है, mu minus one into A के। तो इसी प्रकार से डेल्टा वाई का मान लिख सकते हैं तीन चीज़ों के लिए, delta Y, delta R, delta V, तीनों का मान रख सकते हैं। जब डेल्टा वी लिखेंगे तो ये म्यू वी होगा, डेल्टा आर लिखेंगे तो ये म्यू आर होगा, डेल्टा वाई लिखेंगे तो म्यू वाई होगा ये। ठीक है, तो इस प्रकार से कोणीय वर्ण विक्षेपण है। कोणीय वर्ण विक्षेपण आपको निकल के आ गया है, delta V minus delta R होगा, मान रखेंगे तो ए के रूप में आ जाएगा, वहां से आप मान रखेंगे डेल्टा वी और डेल्टा आर का उस फॉर्मूले से बना के, तो आपको ए के रूप में, प्रिज्म कोण के रूप में भी आपको इसका मान मिल जाएगा। क्लियर है, इसको बोलते हैं थीटा।
ठीक है, कलर समझ में आ रहा है ना, अलग अलग कलर है सारे। चलिए आगे चल रहा हूं बेटा। आप कोणीय वर्ण विक्षेपण के बाद विचलन रहित विक्षेपण की बात कर रहे हैं। विचलन रहित विक्षेपण, देखिए विचलन रहित, विचलन रहित मतलब डेल्टा का मान, डेल्टा नेट जो होगा ये कितना होना चाहिए बेटा, जीरो। विचलन नहीं होना चाहिए, विक्षेपण होगा, मतलब कलर में तो प्रभाव, कलर तो होंगे, प्रकाश अलग अलग कलर में विभाजित तो होगा लेकिन विचलन नहीं होगा। और विचलन किसके सापेक्ष नहीं होगा, ये प्रारंभिक लाइन है, डैश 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 प्रकाश जिस रास्ते में जा रही थी प्रारंभिक रेखा, और ये देखिए माध्य रंग, माध्य रंग येलो, येलो इस रास्ते में निकला है, दोनों एक दूसरे के समांतर हैं, मतलब येलो रंग का हम देखेंगे प्रारंभिक रास्ते के साथ कि क्या कोई विचलन है, नहीं। थीटा कितना बन रहा है, मतलब डेल्टा कितना बन रहा है, जीरो। किसके किसके बीच में, माध्य रंग और प्रारंभिक रास्ते के बीच में कोण देखें तो जीरो है, अर्थात विचलन नहीं है, विक्षेपण है। विक्षेपण मतलब कलर में विभाजन है, ठीक है। तो वही चीज लिखा है, यदि संयोजन कोई विचलन उत्पन्न नहीं करता है तो डेल्टा और डेल्टा डैश, ये क्राउन प्रिज्म है, इसके द्वारा उत्पन्न विचलन को हम डेल्टा बोल रहे हैं, इसके द्वारा उत्पन्न विचलन को हम डेल्टा डैश बोल रहे हैं। इसका प्रिज्म कोण ए है, इसका प्रिज्म कोण ए डैश है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, delta plus delta dash, delta का फॉर्मूला भी बताया था, mu minus one into A होता है, तो इसके लिए हो जाएगा mu dash minus one into A dash, और दोनों को मान जब बराबर करेंगे तो ये फॉर्मूला आपको प्राप्त होता है। या इसको आप लिख सकते हैं कि A dash divide by A बराबर आ जाएगा minus of mu minus one और divide by mu dash minus one के, ठीक है। इस प्रकार से ये फॉर्मूला आप लिख सकते हैं, आप अगर अनुपात के रूप में लिखना चाहते हैं तो। याद रखिएगा इसको एक और नाम से बोलते हैं, इसको बोलते हैं अवर्णक संयोजन, इसको बोलते हैं सॉरी वर्णक संयोजन, इसको वर्णक संयोजन भी बोलते हैं, क्योंकि क्योंकि रंग है यहाँ पर, देखिए वर्णक है, वर्ण है मतलब रंग है, संयोजन ऐसा है जिसमें रंग तो है लेकिन विचलन नहीं है। दूसरा है अवर्णक संयोजन, यह है अवर्णक संयोजन, अवर्णक संयोजन, प्रिज्मों का अवर्णक संयोजन अगर बोला जाए तो ये जब रंग ना दिखाई दे, मतलब श्वेत प्रकाश अंदर गई थी और श्वेत प्रकाश ही बाहर निकल रही है, तो विचलन तो है, विचलन तो है। इस बार डेल्टा, इस बार देखिएगा इसमें हाँ डेल्टा जो है वो जीरो नहीं है, ठीक है, डेल्टा जीरो नहीं है, थीटा जो है वो जीरो है, ठीक है। तो थीटा जीरो होगी, डेल्टा जीरो नहीं है। तो थीटा जो होता है वो delta V minus delta R अभी दिखाया था, delta V minus delta R plus delta V dash minus delta R dash, दोनों से फिर से, ठीक है, यहाँ से इसके लिए थीटा है और इसके लिए थीटा डैश है, तो दोनों के लिए थीटा प्लस थीटा डैश लिखा गया है, मतलब थीटा प्लस थीटा डैश बराबर जीरो। तो ये सिंपल सी चीज़ है, बेसिक सी चीज़ है, निकालेंगे और ये आपको प्राप्त होगा, ठीक है, जैसे अभी उसके लिए प्राप्त हुआ था। या आप इसको लिखना चाहें तो इसलिए इसको लिख, लिख सकते हैं ए डैश बटा ए बराबर लिख सकते हैं minus mu V minus mu R, ठीक है, म्यू आर और divide by mu V dash minus mu R dash के, ठीक है। और इस प्रकार से इसको आप ब्रैकेट को क्लोज कर सकते हैं। तो अवर्णक संयोजन और वर्णक संयोजन दोनों आपको दिखा दिया गया है, यहाँ पर दोनों आपको बता दिया है। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश मैंने की है, कि इतनी जल्दीबाजी नहीं की है कि आपको बिल्कुल ही ना समझ में ना समझ में आए, तो थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। दोनों में अंतर है, विक्षेपण रहित विचलन और विचलन रहित विक्षेप दोनों लिखे हुए हैं, या दोनों को एक बार देख लीजिएगा। वर्णक संयोजन अवर्णक संयोजन लिखा भी है, ठीक है, तो दोनों को आप देख लेंगे। नेक्स्ट चलते हैं बेटा, प्रकाश का प्रकीर्णन, स्कैटरिंग ऑफ लाइट। तो प्रकाश का प्रकीर्णन क्या है बेटा? प्रकाश के प्रकीर्णन की वजह से आकाश नीला दिखाई देता है, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय पर सिर्फ लाल रंग का सूर्य दिखता है। ये घटनाएं तो आप जानते हैं, ठीक है। तो जब सूर्य के प्रकाश से, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करता है तो पृथ्वी के वायुमंडल में उपस्थित होते हैं गैस के अणु, और गैस के अणु द्वारा श्वेत प्रकाश जो है विभिन्न दिशाओं में फैल जाता है। और श्वेत प्रकाश में कई रंग होते हैं, जब फैलता है तो उनमें से कुछ रंगों का तरंग दैर्ध्य बहुत छोटा होता है, जैसे नीला, बैगनी, जामुनी, हरा, तो ये रंग आकाश में ही फैल जाते हैं, बाकी बड़े तरंग दैर्ध्य वाले नीचे तक आ पाते हैं, ठीक है। तो ये जो बिखर जाने की घटना है यही प्रकीर्णन है। तो प्रकीर्णन में होता है कि सारे रंग फैल जा रहे हैं, और सूर्यास्त और सूर्योदय के समय पर आप जानते हैं कि लंबा, क्योंकि प्रकाश को ट्रेवल करना पड़ता है, काफ़ी दूर से प्रकाश आता है, तो आप देखते हैं कि सिर्फ लाल रंग ही पहुंच पाता है हमारी आंखों तक, इसलिए लाल रंग का प्रकाश सूर्य दिखाई देता है। और जो खुला आसमान नीला दिखाई देता है, नीला इसीलिए दिखाई देता है कि बाकी रंग जो है नीला, बैगनी, जामुनी, हरा, ये सब कलर के तरंगदैर्ध्य छोटे होते हैं, इस वजह से ये आकाश में आराम से या जल्दी फैल जाया करते हैं। बड़े तरंगदैर्ध्य वाले पीला और नारंगी और लाल रंग नीचे तक पहुंच पाते हैं, ठीक है। बस हो गया यही रीज़न स्कैटरिंग ऑफ लाइट। आगे चलते हैं, नेत्र संबंधी दोष। नेत्र संबंधी दोष कक्षा दसवीं में भी आपने पढ़ा था, निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, है ना। तो यही दोष दोष फिर से आप देखेंगे। तो निकट संबंधी संबंधी दोष में निकट दृष्टि दोष है। निकट दृष्टि दोष ये है कि जब प्रकाश, या मैं कहूँ कि जैसे आंख में बनाऊं, देखो ये आंख है सिंपल सी, मैं कह रहा हूँ कि कोई वस्तु है, ठीक है, मान लेते हैं ये वस्तु है, यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, इससे चल के प्रकाश जो जाता है आंखों पड़ता है, आंखों पड़ रहा है। अब ये इसको पास में ही इकट्ठा कर दे, ये देखो ये रेटिना है, ये है रेटिना जहां पर इकट्ठा होना चाहिए, लेकिन प्रकाश को लेंस जो है पहले ही इकट्ठा कर दे रहा है, रेटिना से पहले इकट्ठा कर दे रहा है, तो निकट में इकट्ठा कर रहा है, इसलिए निकट दृष्टि दोष है। तो ये निकट ही इकट्ठा कर दे रहा है प्रकाश को लेंस, इसलिए निकट दृष्टि दोष। जब दूर इकट्ठा करेगा, रेटिना से और ज़्यादा दूर पीछे इकट्ठा करेगा तो दूर दृष्टि दोष कहलाएगा। अब इसके उपचार वगैरह आप जानते हैं, क्योंकि लेंस ही होता है हमारा आँख, उत्तल लेंस होता है तो लेंस वाला फॉर्मूला लगेगा, दूर बिंदु को दूरी, बिंब की दूरी, और फॉर्मूला अगर मीटर में है तो ठीक है मीटर में, सेंटीमीटर में होगा तो हंड्रेड बटे सेंटीमीटर के साथ लेंगे। और सिंपल सी चीज़ है, दूर करने के लिए इसको अवतल लेंस पहनाना होता है, सिंपल सी चीज़ है, अवतल लेंस प्रयुक्त करना होगा, अवतल लेंस पहनाना चाहिए, ठीक है। और वह अधिकतम दूरी जिसे व्यक्ति बिना चश्मे के देख सकता है उसका दूर बिंदु कहलाता है, दूर का बिंदु कहलाता है। यदि बिंब की स्थिति साफ नहीं दिखाई दे रही है तो अनंत लेते हैं, क्योंकि उसको दूर की वस्तुएं नहीं दिख रही है। निकट दृष्टि दोष में दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई देती, पास की दिखाई देती हैं। तो दूर की नहीं दिखाई देती तो हमारी आंख जो बनी है, जो स्वस्थ आंख होती है, स्वस्थ आंख की बात करूं, स्वस्थ आंख की बात करूं तो स्वस्थ आंख कहाँ तक देखती है बेटा, कहाँ तक देखने के लिए बनी है? तो जो स्वस्थ आंख होती है, अगर मैं स्वस्थ आंख की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, स्वस्थ आंख हमारी 25 सेंटीमीटर से लेकर के अनंत तक की वस्तुएं को देखती है। तो 25 सेंटीमीटर से लेकर की चीज़ें दिख रही है, इसको पास की वस्तुएं दिख रही हैं, अनंत तक की नहीं दिख रही है, दूर नहीं दिख रहा है। तो जब दूर नहीं दिख रहा है तो कहाँ तक देखने के योग्य बनाना है आपको? अनंत तक। तो हम अनंत ले लेते हैं, इसलिए तो यू को हम अनंत पर ले लिया करते हैं जब वस्तु ना दी हो तो। सिंपल सी चीज़ है। अगला है दूरदृष्टि दोष। दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस करते हैं प्रयोग में। इसमें जैसे यहाँ पर दिखाया था कि पास में इकट्ठा कर दे रही है प्रकाश, तो दूर दृष्टि दोष में दूर इकट्ठा करना स्टार्ट कर देगी, कहीं यहाँ इकट्ठा कर रही है तो दूर इकट्ठा करेगी तो दूर दृष्टि दोष। तो नाम कहाँ से पड़ रहा है? वो प्रतिबिंब की स्थिति से, ठीक है, ये याद रखेंगे। और इसमें बिना चश्मे के जहाँ तक वस्तु देख व्यक्ति देख सकता है उसको निकट बिंदु कहते हैं, क्योंकि इसमें पास की वस्तुएं नहीं दिखाई देती, दूर की दिखाई देती हैं। अब पास की वस्तुएं नहीं दिखाई देती, अगर अगर निकट बिंदु ना दिया हो तो हम कहाँ तक क्या ले लेंगे बेटा, 25 सेंटीमीटर ले लेते हैं। अगर वस्तु की स्थिति नहीं दी है तो 25 सेंटीमीटर, क्यों? क्योंकि आंख जो स्वस्थ है वो 25 सेंटीमीटर से अनंत तक देखने के लिए बनाई जाती है या होती है। अब इसको अनंत तक की चीजें तो दिख रही है इस आंख को, जिसमें दूरदृष्टि दोष है उसको दूर की वस्तुएं तो दिख रही हैं अनंत तक की, पास की वस्तुएं नहीं दिख रही हैं 25 सेंटीमीटर तक। तो 25 सेंटीमीटर तक देखने योग्य बनाना, इसलिए वस्तु की दूरी हम 25 सेंटीमीटर ले लेकर लेते हैं कि 25 सेंटीमीटर भैया ले लेते हैं, इसको बना देते हैं आपको अनंत तक तो देख पा रही है, 25 सेंटीमीटर तक भी अगर देख पाएगी तो हो गया काम, है ना, सारी दिक्कतों का सामना दूर हो गया, बस हो गया। बाकी अब देख लीजिए, छोटी सी चीज़ है, वही दर्पण सॉरी लेंस सूत्र लगा है आपका। वन बाई एफ को पावर भी बोलते हैं, तो one by V minus one by U equals to one by F, निकट बिंदु की दूरी, बिंब की दूरी, बिंब मतलब वस्तु की दूरी, और बस हो गया, फॉर्मूला हो गया equals to one by F, ठीक है। चलिए अब आता है सूक्ष्मदर्शी, सरल सूक्ष्मदर्शी। तो सरल सूक्ष्मदर्शी क्या है, यहाँ पर दिखाया गया कि अगर कोई वस्तु को हम देखते हैं नग्न आंखों से बिना चश्मा लगाए, तो जो आंख पर कोण आंतरित करती है उसको दृश्य कोण कहते हैं। यह है दृश्य कोण, इसको दृश्य कोण या दर्शन कोण भी कहते हैं, दृश्य कोण या दर्शन कोण भी कहते हैं।
जो कोण वस्तु आंख पर आंतरित करती है वो दृश्य कोण है, ठीक है। अब कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या होता है, तो थीटा नॉट बराबर आप देखें क्या आएगा, चाप बटे त्रिज्या एच बाई डी है, तो डी दूरी पर मतलब 25 सेंटीमीटर बन रहा है, एच बाई डी हो जाएगा। यहाँ पर जब हम लेंस के साथ देख रहे हैं तो थीटा कोण बन रहा है, थीटा बराबर आप देखेंगे फिर आएगा एच बटा, अब दूरी जितना भी है एफ दूरी पर बन रहा है तो एफ दूरी लेंगे, वी दूरी बनेगा तो वी, वी दूरी पर लेंगे, तो थीटा बराबर एच बाई एफ यहाँ पर देखो लिखा भी है। सामान्य समायोजन कहलाती है, सामान्य समायोजन के लिए हम इसको देख रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि एक अभिसारी लेंस लिया, मतलब उत्तल लेंस लगा दिया, तो प्रतिबिंब अनंत पर बन रही है। तो श्रांत आंख से इसको जब प्रतिबिंब अनंत पर बना करती है तो आंख से जब देखते हैं आप तो आंख पर कोई जोर नहीं पड़ता, आंख एकदम शांत होती है, तो श्रांत आंख बोलते हैं इसको। श्रांत आंख मतलब आंख पर कोई दबाव नहीं है, आंख में कोई है ना कोई इरिटेशन नहीं है, आंख में कोई ऐसा तनाव से नहीं है, एकदम खुली आंख से शांत आंख से आप देख रहे हैं। तो श्रांत आंख से बना कोण जो दृश्य कोण है वो आपको लिया गया है एच बाई एफ, ठीक है। अब आवर्धन क्षमता आप जानते हैं, सूक्ष्मदर्शी को रखने पर नेत्र द्वारा आंतरित कोण और नग्न नेत्र पर आंतरित कोण, मतलब थीटा बटा थीटा डैश, थीटा बटा थीटा, थीटा डैश को यहाँ पर थीटा नॉट हमने लिया था ना, थीटा नॉट, तो थीटा नॉट और H by F, H by H dash, तो एच एस कट गया और डी बाई एफ है ना, हाँ, तो डी बाई एफ आ गया। बाकी सूक्ष्मदर्शी का चित्र बना हुआ है, सूक्ष्मदर्शी का चित्र बना लेंगे आप और इसको जितना ज़्यादा आवर्धन करना है। अब ये सूक्ष्मदर्शी सिंपल सा हाथ में होती है, इस तरह से डेंटिस्ट वगैरह के पास होती है, इस प्रकार से आप देखते हैं, इस प्रकार से ऐसे होती है, यहाँ हैंडल लगा होता है, ये ये सूक्ष्मदर्शी है। इसको हाथ में लेके आप पास में दूर में करके वस्तुओं को देखते हैं, बारीक चीज़ों को पढ़ने के काम में आता है। तो सिंपल सा एक उत्तल लेंस है, ठीक है, जिसको आप एडजस्ट करते हैं अपनी आँख के हिसाब से। तो हो गया बस, ठीक है। बाकी सिंपल सी चीज़ है, आवर्धन लिखना था, आवर्धन लिख दिया आपने। फिर इसके बाद आता है संयुक्त सूक्ष्मदर्शी। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में आप देखें आगे लगा होता है अवदृश्यक लेंस, इसको वस्तु लेंस भी बोलते हैं, ऑब्जेक्ट लेंस क्योंकि बोलते हैं तो एल ओ, ठीक है, इसको एल ओ ऑब्जेक्ट लेंस और इसको एल ई नेत्र लेंस, नेत्र लेंस या नेत्रिका लेंस भी कहते हैं। तो नेत्र लेंस बोलिए, नेत्रिका लेंस बोलिए, एक ही बात है। तो यहाँ पर देखेंगे तो आपको देखने को मिल रहा है कि पहले वस्तु, पहले जो है लेंस द्वारा जो प्रतिबिंब बन रहा है वो दूसरे के फोकस के और प्रकाशिक केंद्र के बीच में बन रहा है। तो इसको ये क्या करेगी, आवर्धित कर देगी, बड़ा कर देगी, बड़ा कर दिया और इसका आभासी प्रतिबिंब बनाएगा बड़ा सा, काफ़ी बड़ा सा आवर्धित अंतिम प्रतिबिंब यहाँ बन रहा है। अंतिम प्रतिबिंब को देख लिया, अंतिम प्रतिबिंब तक की दूरी तो ये हो गई। ये एल जो है ये है लेंस नली की लंबाई। नली की लंबाई आप कैसे निकलते हैं, एल जो है, एल नली की लंबाई कहलाता है, नली की लंबाई ये आपसे पूछा जाता है। नली की लंबाई कुछ और नहीं बल्कि लेंस से लेंस तक की दूरी है, लेंस से लेंस की दूरी, लेंस से लेंस की दूरी को ही नली की लंबाई कहते हैं। अब नली की लंबाई अगर लिखना है तो आप देखिए यहाँ से यहाँ तक की दूरी को क्या बोला गया है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी को v बोला गया है, और v में यहाँ से यहाँ तक की दूरी अगर जोड़ दे तो नली की लंबाई हो जाएगी, वो दूरी क्या है, ue। तो आप देखिए L बराबर आप देखेंगे तो आएगा v plus U E, U E. U E को ब्रैकेट में क्यों कर रहा हूँ, मॉड क्यों लगा रहा हूँ, क्योंकि नली की लंबाई है, लंबाई कभी भी ऋणात्मक धनात्मक नहीं हो सकती, जबकि ये जो है ये दूरी होती है, वस्तु की दूरी है, तो वस्तु की दूरी धनात्मक ऋणात्मक हो सकती है। हमें सिर्फ मान चाहिए, इसका परिमाण चाहिए, तो हमने मॉड लगा दिया ताकि इसका मान हमें सिर्फ धनात्मक प्राप्त हो। बाकी छोटी-छोटी चीज़ें लिखी है यहाँ पर, आप इसको पढ़ लेंगे, ठीक है। आवर्धन क्षमता आपका निकालेंगे तो आवर्धन क्षमता फिर से यहाँ पर देखिए कोण बन रहे हैं, कोण के साथ आपको लिखना है थीटा नॉट बटे थीटा डैश, तो वैसा लिख लीजिए, या फिर आप सिंपल सा जो आप पढ़े हैं formula V by U, V by U वाला, तो वी बाई यू वाला फार्मूला लगा के भी आप निकाल सकते हैं। बाकी फार्मूला समायोजन के लिए, सामान्य समायोजन के लिए जब डी दूरी पर है, सामान्य समायोजन अभी दिखाया था किस तरह से, और निकट बिंदु पर प्रतिबिंब के लिए मतलब डी बराबर 25 सेंटीमीटर पर जब 25 सेंटीमीटर पर जब बन रही है वस्तु, उस प्रकार से देखेंगे तो इस प्रकार से आप निकाल सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं खगोलीय दूरदर्शी। खगोलीय दूरदर्शी में आप देखेंगे लेंस आपस में पलटे होते हैं, मतलब बड़ा लेंस यहाँ होता है, छोटा लेंस वहाँ। अभी देखो यहाँ पर क्या था, छोटा लेंस आगे था, बड़ा लेंस पीछे, लेकिन यहाँ पर बड़ा लेंस आगे होगा, छोटा लेंस पीछे। बाकी समायोजन वैसा ही है। इसमें भी नली की लंबाई आपको निकालनी होती है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी नली की लंबाई लिखनी होती है, नली की लंबाई एल मानते हैं, ठीक है। और इसके द्वारा बना गया प्रतिबिंब यहाँ तक की हो जाएगा, यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक की दूरी को क्या कहेंगे, ये कहेंगे वी, ठीक है, वी ओ, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी को कहेंगे यू ई, तो ये आ जाता है यू ई, या यहाँ से यहाँ तक की दूरी ऐसा लिख ले, ये आ जाता है यू ई। तो फिर से नली की लंबाई आप लिखेंगे एल बराबर आ जाएगा वी नॉट और प्लस आएगा यू ई, जो कि मॉड में ले लेंगे ताकि धनात्मक प्राप्त हो, ठीक है। तो नली की लंबाई लिख लेते हैं इस प्रकार से। और चित्र वगैरह बन रहा है, आपको अनंत से आ रही है वस्तु, इस बार वस्तु अनंत पे है और आप अल्फा कोण यहाँ पर बन रहा है, यहाँ पर प्रतिबिंब द्वारा बना कोण बीटा कोण है, तो सिंपल सी बात बीटा बटे अल्फा हो जाएगा, आवर्धन एम बराबर, एम बराबर बीटा बटे अल्फा, बीटा और अल्फा की वैल्यू लिख लेंगे, हो गया। तो द्वारक छोटा और फोकस दूरी कम रखते हैं, इस प्रकार से छोटी छोटी फोकस दूरी लेते हैं। छोटी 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 चीज़ें जो लिखी हैं पॉइंट्स, इनको आप पढ़ लीजिएगा इत्मीनान से, पीडीएफ आपको मिल गई होगी, ठीक है। पीडीएफ में आप चेक कर लेंगे या वीडियो को रोक करके आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। बेसिक सी चीज़ें जो हैं वो आपको बता दिया कि दोनों का चित्र में याद रखिएगा, एक दूसरे के विपरीत होते हैं। छोटा लेंस इसमें आगे है, बड़ा लेंस पीछे है, और इसमें अवदृश्यक लेंस जो है बड़ा होता है, नेत्रिका लेंस छोटा होता है, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए, तो आगे देखेंगे और यहाँ पर फॉर बीटा बटे अल्फ़ा जो अभी आपको बताया, तो बीटा बटे अल्फ़ा निकाल लेंगे, आपको आवर्धन मिल जाएगा अधिकतम आवर्धन के लिए, ताकि अंतिम प्रतिबिंब निकट बिंदु पर बने, तो निकट बिंदु पर बनेगा तो minus F O by F E one plus F E by T. तो ये बेसिक सी चीज़ है, लिख लिया, ठीक है। अब डेरिवेशन क्योंकि कर नहीं रहे हैं, वन, वन शॉट रिवीजन है, तो यहाँ पर सिर्फ नोट्स थे, सिर्फ पॉइंट्स थे जो आपको दिखाने थे। अब इसको डिटेल में मुझे करना होता तो फिर अलग बात थी, डिटेल में नहीं कर सकते यहाँ पर, आपको पता है टाइम की पाबंदी है, वन शॉट रिवीजन है, फिर वन शॉट रिवीजन का मतलब नहीं बनेगा अगर मैं दो घंटे का तीन घंटे बना दूंगा तो, ठीक है। और इसी वजह से आप भी देख रहे हैं कि जल्दी से आपका रिवीजन हो जाए, तो उस पर्पज़ से ही इसको बनाया गया है कि आपका रिवीजन फटाफट से हो जाए इस वीडियो को जैसे आप देखें। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, ठीक है। ऐसे ही पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें, बढ़ते रहें, खिलखिलाते रहें, जुड़े रहें Doubtnut के साथ। बाय बाय।